देखा जाता है कि मूर्ख भाग्यवान होते हैं, रूपहीनों का धनवान होना मशहूर है, अयोग्य लोग बहुत जीते हैं, बेकार आदमी कम बीमार पड़ते हैं। दुख मत करिए, अगर तकदीर साथ छोड़ गई आपका तो बदले में कोई न कोई ऐसी विशेषता आपके पास में जरूर होगी जिसके लिए तकदीर वाले भी तरसते होंगे। नमस्कार, मैं हूं Kamal shrimali, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में और aaj ka rashifal यानी कि 1 February के इस विशेष एपिसोड में। साथ ही आपको बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं जिनका आज जन्म दिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है या कोई विशेष यादगार दिन है। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं आज के पंचांग की। आज 1 February 2021 को सोमवार है। आज के विशेष उपाय में सिंदूर के उपाय बतलाऊंगा। सिंदूर के विशेष उपाय इस एपिसोड के अंत में देखिएगा जरूर। संवत 2077 का माघ कृष्ण पक्ष चल रहा है। आज चतुर्थी तिथि है, शाम को छह बजकर के चौबीस मिनट तक, उसके बाद में पंचमी आरंभ हो जाएगी। आज नक्षत्र उत्तरा फाल्गुनी रहेगा और आज चंद्रमा कन्या राशि में ही रहेंगे। अब बात करते हैं राहु काल की। आज प्रातः सात बजकर के तीस मिनट से लगा करके नौ बजे तक राहु काल रहेगा और राहु काल में प्राय कोई शुभ कार्य का आरंभ नहीं किया जाता है। शुभ चौगड़िया मुहूर्त, इसमें सारे शुभ कार्यों का आरंभ किया जा सकता है। यह समय काल है दोपहर को चार बजकर के छब्बीस मिनट से शाम को सात बजकर के छब्बीस मिनट तक। आइए अब बात करें यात्रा मुहूर्त की। आज के दिन दक्षिण दिशा और पश्चिम दिशा में यात्रा करना शुभ है। वहीं पूर्व दिशा और साउथ ईस्ट आग्नेय दिशा में दिशा शूल लगा रहेगा। ऐसी स्थिति में इन दिशाओं में यात्रा करने से बचना चाहिए। लेकिन बहुत ज़्यादा जरूरी आवश्यक है तो फिर दूध पी करके यात्रा का आरंभ करना चाहिए। ये दिशाशूल दोष का परिहार हुआ। अब बात करते हैं आज के शुभ ग्रह योगों की। आज सूर्योदयकालीन कुंडली में आश्रय योग, संख्या योग, रोचक महापुरुष योग, सस महापुरुष योग, केंद्रुम भंग योग, वरिष्ठ योग और संख योग का साथ मिलेगा। जितने ज़्यादा शुभ योग, जितने ज़्यादा महायोग, जितने ज़्यादा राजयोग, उतना ही बलवान कुंडली और उतना ही शानदार जीवन। आप स्वयं अपने राजयोगों को देख सकते हैं, जान सकते हैं कौन सा राजयोग, कौन सा शुभ योग आपको क्या फल देगा, यदि आपके पास में आपकी राजयोग की कुंडली है तो। क्योंकि जीवन में एक बार ही कुंडली बनाने की आवश्यकता होती है, वो इतनी विस्तृत बनाइए कि वो जिंदगी भर आपके काम आए। और यदि आप ऐसा सोचते हैं कि आपकी राजयोग की कुंडली बननी चाहिए या आपके जीवन साथी की या आपके संतान की, तो स्क्रीन पर जो नंबर दिए है उस पर सिर्फ संपर्क करना है। आपके घर बैठे हुए आपको आपकी राजयोग की कुंडली मिल सकती है, सिर्फ प्रयास करना है। आइए अब बात करें लाख रुपए की।
आप में से बहुत से लोगों को सड़क पर गिरे हुए सिक्के मिले होंगे, लेकिन जमीन पर गिरा हुआ सिक्का मिलना कुछ अलग ही बात कहता है, कुछ अलग ही कहानी कहता है, क्योंकि इसका संबंध सीधे सीधे आध्यात्मिकता के साथ में जुड़ा हुआ है। प्रतीकात्मक तौर पर बात करें तो धन का अर्थ शक्ति से है और मूल्य से है। इसका संबंध इतिहास के साथ में भी है, क्योंकि ये एक से दूसरे तक पहुंचाती है। अगर आपको कोई सिक्का प्राप्त हुआ है तो इसका संबंध नई शुरुआत से है। अगर आप किसी नई योजना को साकार करना चाहते हैं तो उसके लिए अब सही समय आ गया है। यह सफलता, प्रगति और उपलब्धियों की निशानी है। आसमानी शक्तियां आपको बताना चाहती है कि आपके मस्तिष्क में जो भी विचार चल रहे हैं, जो भी प्लानिंग चल रही है, वो आपको सफलता की ओर लेकर के जाएगी। इसलिए स्टार्ट कीजिए। आइए अब आरंभ करें aaj ka rashifal 1 February 2021 के लिए। मेष राशि से आरंभ करेंगे। मेष राशि के लिए राशि से सिक्स्थ हाउस में रोग भाव में चंद्रमा विराजमान है। ये चंद्रमा शुभ माना जाता है, लेकिन नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार विपत तारा का साथ मिल रहा है। अष्टक वर्ग में 28 डॉट मिल रहे हैं। ऐसी स्थिति में ये चंद्रमा जो कि शुभ चंद्रमा है, लेकिन 67% ही सपोर्ट करेगा, 33% आपको वीकनेस देगा नक्षत्र तारा सिद्धांत की वजह से। फिर भी आज के दिन आपके किए हुए प्रयास आपको सफलता देंगे, आपका रुका हुआ काम आगे बढ़ेगा, उत्साह में वृद्धि होगी और आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस भी डेवलपमेंट होगा, जिससे आप और आगे बढ़ पाएंगे या जिनसे मुलाकात करनी, जिस चीज़ को फेस करना है उसको फेस करने की हिम्मत आ जाएगी। यह युग धन का युग है, सारे काम रुपए पैसे से होते हैं। ऐसी स्थिति में आज के दिन जो भी प्रयास करेंगे फाइनेंशियल गेन के लिए, और यूं भी आज सोमवार है, ये वीक का आरंभ हो रहा है और वीक के आरंभ में ही यदि गेन हो जाता है तो लगभग अब पूरा सप्ताह ही आपका अच्छा रहने वाला है, उस चीज़ का आपको अंदाजा हो जाएगा। राशि से सिक्स चंद्रमा, चाहे हेल्थ की बात करें, चाहे आपके एनिमीज़ की बात करें, कॉम्पिटिटर्स की बात करें, या कर्ज की बात करें, या आपकी इनकम की बात करें, इन्वेस्टमेंट की बात करें, इन सभी में बहुत ज़्यादा सपोर्टिव होता है, आपको फ़ायदा पहुंचाता है, आपका एक प्रकार से मार्गदर्शन भी करता है। क्योंकि राशि से सिक्स्थ हाउस का चंद्रमा, जो भी आप इन्वेस्टमेंट करें, चाहे नए इन्वेस्टमेंट करें या पुराने इन्वेस्टमेंट को इनकैश करें, ये दिन बहुत अच्छा माना जाता है। आज के दिन स्तर में वृद्धि होती है, अर्थात आपका स्टेटस इंप्रूवमेंट होता है, नेम फेम बढ़ता है। जो आज यात्रा करना चाहते हैं उनके लिए बहुत अच्छा समय है और स्टूडेंट के लिए सपोर्टिव डेज है, अर्थात आज आपको जो भी आपके डाउट्स है उसको क्लियर करने के लिए फ्रेंड सर्कल का सपोर्ट मिलेगा। हाउस वाइफ्स के लिए आज का दिन बहुत ज़्यादा सुखद है।
और जो यंगस्टर्स हैं वो अपोजिट जेंडर के साथ में, आकर्षण में, दोस्तों के साथ में आनंद में रहेंगे या अच्छा टाइम पीरियड स्पेंड करेंगे। और आज सुखी पारिवारिक जीवन के लिए, दाम्पत्य सुख के लिए बहुत ज़्यादा सुखद दिन है। यात्रा आज बहुत सुखद रहेगी। आज का लकी कलर है पिंक कलर और आज का लकी नंबर है नंबर नाइन। आइए अब बात करें वृष राशि की। आपकी राशि से फिफ्थ हाउस में शिक्षा और संतान भाव में चंद्रमा मौजूद है। ये चंद्रमा मिक्स रिजल्ट देता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार अधिमित्र तारा का सात और अष्टक वर्ग में 24 डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को 75% पॉजिटिव और 25% वीक बना देते हैं। ये परसेंटेज आपकी भलाई के लिए है, ये परसेंटेज मुझे तो मालूम है, लेकिन क्योंकि आप लोगों की वापस रिक्वेस्ट आई है कि नहीं परसेंटेज बताइए ताकि हमको ये अंदाजा हो जाए कि आज का दिन हमारा कितने परसेंट में अच्छा है। राशि से जब भी फिफ्थ चंद्रमा होता है तो ऐसी स्थिति में मेंटली एक प्रकार से डिस्टर्बेंस, इल्यूजन या कंफ्यूजन की स्थिति बहुत दुखी करती है, परेशान करती है और ऐसे में आपकी चिंताएं बढ़ जाती है। राशि से पांचवा भाव डे टू डे की इनकम का भी है, एप्लीकेशन का भी है, संतान सुख का भी है और साथ ही साथ स्टमक इंटेस्टाइन का भी है। ऐसी स्थिति में आप बच्चों की ओर से डिस्टर्ब हो सकते हैं, परेशान हो सकते हैं। आपको वायु विकार परेशान कर सकता है, गैस प्रॉब्लम आपको परेशान कर सकती है। जो महिलाएं गर्भवती हैं उनके लिए आज का दिन सावधानी का है, ये ध्यान रखिएगा। बहुत से लोग आज बच्चों की असफलता से दुखी हो सकते हैं, परेशान हो सकते हैं या उनके कारनामों से परेशान हो सकते हैं। जितना समझाते हैं उतना ही वो और बढ़ चढ़ करके अपनी जो शरारतें करते हैं या दुखी करते हैं उस चीज़ से परेशान हो सकते हैं। आज का दिन जुए में, सट्टे में, गैम्बलिंग में, लॉटरी में गेन नहीं होगा, इसलिए इन्वेस्टमेंट करने से या डेयरिंग करने से बचना है। जहाँ तक संभव हो यात्रा करने से बचें। बहुत ज़्यादा जरूरी है यात्रा तो सोच समझ करके यात्रा करें और उसके परिणाम के लिए भी रेडी रहें, क्योंकि बहुत ज़्यादा संतुष्ट होने वाली स्थितियां आज नहीं है। उल्टा आपके फिजूल खर्ची हो जाएगी, रुपया पैसा बहुत ज़्यादा खर्च हो जाएगा। राशि से फिफ्थ हाउस में चंद्रमा जब भी हो, जो भी प्रेम प्रसंगों वाले व्यक्ति हैं या वो व्यक्ति जिनके रिलेशनशिप चल रहे हैं उनको बहुत सावधान रहना चाहिए, क्योंकि आज के दिन आपके बीच में विवाद होना, लड़ाई झगड़ा होना श्योर है, या आपको उससे बचने के लिए जितने हो सकते हैं उतने प्रयास करने चाहिए। आज का लकी कलर है पिंक कलर और आज का लकी नंबर है नंबर एट। आइए अब बात करें मिथुन राशि की। आपकी राशि से फोर्थ हाउस में सुख भाव में चंद्रमा विराजमान है, लेकिन ये सुख देता नहीं है, उल्टा सुख छीन लेता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार वध तारा का सात और अष्टक में थर्टी टू डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को 67% नेगेटिव बना देते हैं। सिर्फ और सिर्फ 33% ही आपको सपोर्ट मिल पाता है। ऐसी स्थिति में आपको बहुत ज़्यादा सावधान, अपने ऊपर कंट्रोल रखना पड़ेगा। छोटी छोटी बातों पर पारिवारिक अशांति हो सकती है, चाहे संतान के साथ में, चाहे माता पिता के साथ में, चाहे जीवन साथी के साथ में, या फिर भाई बहनों के साथ में, चाहे छोटे हों चाहे बड़े हों।
लेकिन जो पारिवारिक स्थिति है उसमें खींचातानी आपको दिखाई देंगी। घर के बुजुर्गों से या समाज के बड़े लोगों से व्यर्थ में ही बहसबाजी कर सकते हैं, मतभेद का सामना हो सकता है और ऐसे में आपको ही गलत ठहराया जाएगा। हमेशा जो गलतियां होती है छोटों से मानी जाती है, बड़े तो गलती करते ही नहीं है। राशि से फोर्थ हाउस में चंद्रमा सामान का खो जाना या सामान का चोरी हो जाना, रख करके भूल जाना जैसी स्थितियों से सामना करवा सकता है। आज के दिन आपको स्टमक की प्रॉब्लम, पेट की प्रॉब्लम, माताजी का खराब स्वास्थ्य या माताजी से व्यर्थ में कोई चीज़ का आर्ग्यूमेंट हो सकता है और उससे आपको भी बहुत ज़्यादा तकलीफ होगी। जो लोग रिलेशनशिप में हैं या बहुत गहरी फ्रेंडशिप में हैं उनको आज अधिकार जमाने के कारण संदेह की नज़र से देखा जाएगा, ये ध्यान रखिएगा। और आपके कामकाज में, चाहे आप जॉब करते हैं चाहे बिजनेसमैन हैं, आपको आज के दिन बहुत ज़्यादा अपने ऊपर कंट्रोल रखते हुए, बहुत ज़्यादा शांत रहते हुए अपना कामकाज करना है, क्योंकि आज अड़चने दिखाई देंगी और जो घर का आपको गुस्सा है वो उबाल आप ऑफिस में निकाल सकते हैं, जिससे बहुत ज़्यादा गड़बड़ी हो सकती है। और ये जो समय है बहुत सेंसिटिव, अपनी नौकरी को बचा करके रखना है और अपने बिजनेस को भी बहुत कंट्रोल करके रखना है। आज का लकी कलर है ग्रीन कलर और आज का लकी नंबर है नंबर सिक्स। आइए अब बात करें कर्क राशि की। आपकी राशि से थर्ड हाउस में पराक्रम भाव में चंद्रमा विराजमान है। ये चंद्रमा शुभ माना जाता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार संपत तारा का सात और अष्टक में तीस डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को हंड्रेड परसेंट पॉजिटिव बना देता है। ऐसे में आज के दिन जो भी आपके कॉम्पिटिटर्स हैं, जो भी दुश्मन हैं, जो भी विरोधी हैं, वैरभाव रखने वाले लोग हैं, उनके लिए आज सही स्टाइल से आप अप्रोच करेंगे, मेहनत करेंगे, कोई कोई प्लानिंग से उन लोगों को शांत करेंगे। आज का दिन जान पहचान के सेक्टर में इंप्रूवमेंट आएगा, नए लोगों से जान पहचान हो सकती है, नई स्टाइल से काम कर सकते हैं, नया इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं या फिर इन्वेस्टमेंट को इनकैश करने से फ़ायदा कर सकते हैं और इससे आपका कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा। घर और घर के बाहर दोनों तरफ आपको खुशी और आनंद मिलेगा। जो लोग यंगस्टर्स हैं उनको आकर्षण में दोस्ती मिलेगी या दोस्ती कबूल होगी। साथ ही साथ आज के दिन अपने घर परिवार के लिए या आपके घर में जिन लोगों का विवाह निश्चित हुआ है उनके लिए आप कुछ न कुछ खरीदना आरंभ कर सकते हैं, क्योंकि आने वाले समय में 16 February 2021 को अस्त तारा होने के बावजूद भी कुछ लोग शादी का अरेंजमेंट कर रहे हैं। ऐसे में फंक्शंस होने वाले हैं, क्योंकि इस समय 2021 में शादी के मुहूर्त बहुत कम है। ऐसे में जो भी अबूझ मुहूर्त मिल गया था, बिना पूछे हुए कोई मुहूर्त करने वाला है, बसंत पंचमी होता है, उसके ऊपर बहुत सी शादियां होने जा रही है।
फाइनेंशियल गेन या धन और संपत्ति से संबंधित अपने परिवार से कोई न कोई सपोर्ट आपको मिल सकता है, फाइनेंशियल सपोर्ट भी मिल सकता है। यदि आपको ज़रूरत है तो आपको अप्रोच करनी चाहिए, आपको एफर्ट जरूर करना चाहिए और एफर्ट करने से ही पता चलता है कि विपत्ति में, ज़रूरत में कौन साथ में है, कौन आपका साथ दे रहा है और कौन नहीं। अन्यथा आप ही सपोर्ट करते रहेंगे ज़िंदगी भर और आपको लोगों को पहचानने का, अपनों को पहचानने का मौका ही नहीं मिलेगा। आज का लकी कलर है पर्पल कलर और आज का लकी नंबर है नंबर थ्री। अब बात करें सिंह राशि की। आपकी राशि से सेकंड हाउस में धन और संपत्ति भाव में चंद्रमा विराजमान है। ये चंद्रमा मिक्स रिजल्ट देता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार जन्म तारा का सात और अष्टक वर्ग में 22 डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को 50% पॉजिटिव और 50% वीक बना देता है। ऐसी स्थिति में नए कामों में, नए प्रयासों में, नए स्टार्टअप में, नए बिजनेस में या नई डील में आपको प्रॉब्लम दिखेगी, अड़चने आएंगी, उलझने आएंगी और आपको उन उलझनों को, उन अड़चनों को धक्का मार करके दूर करना पड़ेगा। ऐसी स्थिति में आज के दिन आपको एफर्ट बहुत करना पड़ेगा, तब जाकर के आपको रिजल्ट नजर आएगा। और ऐसी स्थिति में जो साथ में काम करने वाले वो कितने काबिल हैं ये भी पता पड़ेगा और कौन आपके साथ में प्रोजेक्ट में और कौन आपके अपोजिट खड़ा है ये भी आपको पता चलेगा। आपको सिर्फ बारीक नज़र रखने की आवश्यकता है। जहाँ तक संभव हो इन्वेस्टमेंट मत कीजिए, क्योंकि आज का दिन मान सम्मान में कमी, आपकी प्रतिष्ठा या नेम फेम में हानि होने का है। अनचाहे खर्चे आज आपको परेशान करेंगे या फिजूल खर्ची हो सकती है। आंखों के रोग या आंखों की ईचिंग या आंखों में कोई भी इरिटेशन आपको परेशान कर सकता है। राशि से सेकंड हाउस का चंद्रमा व्यक्ति को पाप प्रवृत्ति की ओर, दुराचार की ओर खींचता है, अट्रैक्ट करता है, उससे बचने की सलाह दे रहा हूँ। व्यस्तता ज़्यादा रहेगी, इसलिए थक भी बहुत जाएंगे तो नींद भी अच्छी आएगी। आज का लकी कलर है क्रीम कलर और आज का लकी नंबर है नंबर फाइव। आइए अब बात करें कन्या राशि की। आपकी राशि भाव में फर्स्ट हाउस में ही चंद्रमा विराजमान है, बहुत ज़्यादा शुभ माना जाता है ये चंद्रमा। लेकिन नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार वध तारा का साथ शुभ नहीं है और अष्टक वर्ग में 22 डॉट का साथ है, 67% पॉजिटिव और 30% वीकनेस का सामना आपको करना पड़ेगा। फिर भी राशि से फर्स्ट हाउस में चंद्रमा काफ़ी कुछ आपको बचा सकता है, सपोर्ट भी करेगा। ऐसे में भाग्य का साथ मिलेगा, शुभ संयोग आपको मिलेंगे और जो भी मेहनत करेंगे, जो भी आज के दिन प्रयास करेंगे, उनमें आपको सफलता मिलेगी। आज जो यात्रा करना चाहते हैं उनके लिए शुभ समय है और उनको यात्रा में आदर सत्कार भी मिलेगा, सपोर्ट भी मिलेगा। जो लोग वृद्ध हैं उन्हें रोगों से राहत मिलेगी, स्टेमिना या एनर्जी लेवल में इंप्रूवमेंट आएगा।
सभी प्रकार के सांसारिक सुख मिलने का आज योग है, या फिर ये बोल सकते हैं आनंद में वृद्धि होगी। आय कारक दिन है, जो इनकम के लिए एफर्ट करेंगे, प्रयास करेंगे, उनको वो सब सफलता मिलेगी। और आज के दिन जो लोग इंश्योरेंस सेक्टर में हैं, मार्केटिंग वाले लोग हैं, जो जनता के बीच में जाना चाहते हैं, जनता से संपर्क आपका सुखद रहेगा, आपकी रेपुटेशन में इंप्रूवमेंट आएगा। बहुत अच्छी नींद है और साथ ही साथ हाउसवाइफ्स के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है, तो स्टूडेंट के लिए भी आज का दिन सुखद है, रिलैक्स है। आज का लकी कलर है ऑरेंज कलर और आज का लकी नंबर है नंबर सेवन। आइए अब बात करें तुला राशि की। आपकी राशि से ट्वेल्थ हाउस में एक्सपेंसेस भाव में चंद्रमा विराजमान है। ये चंद्रमा शुभ नहीं माना जाता है, लेकिन नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार अधिमित्र तारा का सात और अष्टक में थर्टी फोर डॉट, ये कॉम्बिनेशन आपको सिक्सटी सेवन परसेंट बचाएंगे, थर्टी थ्री परसेंट फिर भी आपको नेगेटिविटी को फेस करना पड़ेगा। और ऐसे में क्या होगा, फिजूल खर्ची, जहां पर खर्च नहीं करना है, जहां पर रुपया खर्च करने की आवश्यकता ही नहीं है, वहां पर आप खर्च करेंगे। अर्थात आप किसी के साथ में गए, किसी के साथ में पार्टी में गए और बिल आप पे कर रहे हैं जो कि ज़रूरत ही नहीं है, लेकिन फिर भी बहुत बार ये होता है कि मिस्टेक्स हो जाती, गलतियां आ जाती, लोग भावावेश में आगे बढ़ जाते हैं, भावुकता बस अपने आप को दिखाना है, अपने आप को आपने एक प्रकार से यहाँ पर अपनी स्ट्रेंथ को दिखाना है, तो आप वो एक्सपेंसेस करना चाहते हैं या आप वो बिल पे करना चाहते हैं और जिसके लिए मना कोई नहीं करेगा, लेकिन आप जब खर्च कर बैठेंगे, आप जब अपना कार्ड स्वाइप कर देंगे, उसके बाद में आपको एहसास होगा कि आपको ये कदम नहीं उठाना चाहिए था, लेकिन फिर कुछ नहीं हो सकता। ऐसे में आज के दिन आपको किसी को रुपया उधार देना है या ऐसे ही किसी की ज़रूरत है, एक बार नहीं दो बार सोचना है, उसके बाद तीसरी बार आपने फाइनल करना है कि आपने क्या करना है। और हमेशा बचने के लिए आप जो वो मांग रहा है उससे आधा ही दीजिए, ताकि आधा ही आपका लॉस होगा, आधा तो बच ही जाएगा। आज के दिन चोट या दुर्घटना से सामना हो सकता है। राशि से ट्वेल्थ हाउस आपको अपसेट भी बहुत करेगा, डिप्रेसिव थॉट भी देगा, नेगेटिविटी भी देगा और साथ ही साथ ईर्ष्या में भी डाल देगा। अर्थात गुस्सा, इरिटेशन, बहुत ज़्यादा जोश, रैश ड्राइविंग, ये सब राशि से ट्वेल्थ हाउस के चंद्रमा के दोष हैं। संबंधियों से विवाद हो सकता है, घर वालों से विवाद हो सकता है, और या फिर यदि आप बिजनेस में हैं तो आपको गलत फहमियों का शिकार जानबूझ करके बनाया जा सकता है। ऐसे में आपका लॉस हो सकता है। व्यर्थ में यात्राएं होंगी जिसका कोई उद्देश्य नहीं होगा, फिर भी घूम रहे हैं, वो हो सकता है। डर और बेचैनी आज आपको कहीं ना कहीं अंदर से परेशान करेगी, आपको अंदर से दुखी भी करेंगी।
जहां तक संभव हो इन्वेस्टमेंट से बचना है। हाउसवाइफ के लिए आज का दिन आर्ग्यूमेंट का है, व्यर्थ के आर्ग्यूमेंट होंगे, उससे बचने की सलाह दे रहा हूं। और स्टूडेंट के लिए आज का दिन व्यर्थ में उलझन का भी है, अर्थात जो आपको सही लग रहा था उससे भी आप उलझ करके दूसरी स्टाइल से कुछ सीखना चाहते हैं, वो आपको और कंफ्यूज करेगा, ये ध्यान रखिएगा। आज का लकी कलर है ब्राउन कलर और आज का लकी नंबर है नंबर फोर। आइए अब बात करें वृश्चिक राशि की। आपकी राशि से इलेवंथ हाउस में लाभ भाव में चंद्रमा विराजमान है, बहुत ज़्यादा सुखद माना जाता है। लेकिन एक बार फिर बोल रहा हूं, लेकिन नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार विपत तारा का साथ अच्छा नहीं है, शुभ नहीं है। अष्टम का 47 डॉट मैक्सिमम से बहुत ज़्यादा है। ऐसी स्थिति में 67% ये चंद्रमा पॉजिटिव है, 33% फिर भी मायूसी देगा, असंतुष्टि देगा। राशि से ग्यारहवां चंद्रमा जब भी होता है, इनकम होती है, जो भी कामकाज करते हैं उसमें लाभ मिलता है, सक्सेस मिलती है या खुशी मिलती है। उन्नति या प्रगति की स्थिति राशि से इलेवंथ हाउस से देखी जाती है कि आप कितने सफल होंगे, कितना यश मिलेगा, ये सब कुछ आज आपकी झोली में होगा। लेकिन 67% ही लाइफ स्टाइल में इंप्रूवमेंट आएगा, हेल्थ आज बहुत अच्छी रहेगी, एनर्जी लेवल बहुत अच्छा रहेगा और साथ ही साथ जो रोगी थे उनको आज रोगों से बहुत ज़्यादा राहत मिलेगी। जो कुछ सीखना चाहते हैं स्टूडेंट स्पेशली, उनके लिए बहुत अच्छा दिन है। और साथ ही साथ जो जिज्ञासु प्रवृत्ति के लोग हैं, कुछ न कुछ गूढ़ रहस्यों को जानना चाहते हैं, उनको भी आज जो भी ग्रंथ हाथ में लेंगे बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। उनकी दृष्टि या उनका वही पेपर हाथ में आएगा जो उनकी जिज्ञासा को, जो उनकी उलझन को शांत करे या उनको बहुत कुछ सीखने का मौका दे। जो यंगस्टर्स हैं उनको आज बहुत ज़्यादा सुखद एहसास हो सकता है। जिनके न्यायिक मामलों में आज कोई कामकाज है, जुडिशरी मैटर में, कोर्ट कचहरी में, उनका पलड़ा आज भारी रहने वाला है, उनको सक्सेस मिलने वाली है। राशि से ग्यारहवां भाव का चंद्रमा जीवन में सुख ज़्यादा देता है, इसलिए सुख को भोगने का प्रयास कीजिए। आज का लकी कलर है पर्पल कलर और आज का लकी नंबर है नंबर फोर। आइए बात करें धनु राशि की। आपकी राशि से टेंथ हाउस में अर्थात आपके कर्म भाव में चंद्रमा होने के कारण ये चंद्रमा शुभ माना जाएगा, लेकिन प्रत्यारी तारा का साथ होने से शुभता में कमी आएगी और अष्टक में 23 डॉट होने से ये चंद्रमा 67% पॉजिटिव और 33% आपको वीकनेस देगा। आज के दिन नए नए कामों में आपका साहस बढ़ेगा, आपकी प्रेरणा बढ़ेगी, आपका इन्फ्लुएंस भी बढ़ेगा और आगे बढ़ने की चाहत आज बहुत ज़्यादा होगी। नए नए आइडिया, नई टेक्निक, नई स्टाइल से काम करने की ट्राई करेंगे और उसमें आपको सफलता दिखाई भी देगी। आपके कैरियर में, आपके जॉब में, जिन लोगों के पास जॉब नहीं है, जो नई जॉब ढूंढ रहे हैं, उनके लिए आज का दिन सुखद है। हर सेक्टर में सफलता की स्थितियां हैं। आज का दिन पारिवारिक जीवन में और दाम्पत्य सुख दोनों में ही आपको सुखद एहसास मिलेगा, अर्थात आपको सपोर्ट भी मिलेगा घर वालों का। इच्छित वस्तु की प्राप्ति हो सकती है, अधिकारों में वृद्धि हो सकती है।
आज का दिन आपके लिए खुशी का, संतुष्टि का, आत्मविश्वास का और साथ ही साथ आनंद का है। और बहुत से लोगों को आज अगली पोस्ट पर एनरोल किया जा सकता है, आपको अगली पोस्ट पर प्रमोटेड भी किया जा सकता है। ये आनंद भी बहुत लोगों को मिल सकता है। आज का लकी कलर है वायलेट कलर और आज का लकी नंबर है नंबर सेवन। अब बारी है मकर राशि की। आपकी राशि से नाइन्थ हाउस में भाग्य भाव में चंद्रमा विराजमान है। ये चंद्रमा मिक्स रिजल्ट देने के लिए मशहूर है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार साधक तारा का सात और अष्टक वर्ग में 26 डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को 75% पॉजिटिव 25% वीक बनाता है। आज के दिन भाग्य का आपको साथ मिलेगा। जो लोग पूजा पाठ वाले लोग हैं, आध्यात्मिक लोग हैं, उनको आज बहुत अच्छी अनुभूति होगी, उनका बहुत मन लगेगा ध्यान में, मेडिटेशन में। राशि से नाइन्थ हाउस का चंद्रमा हेल्थ में आपको कुछ न कुछ प्रॉब्लम दे सकता है, लेकिन उसके बावजूद भी आपका कोई कामकाज रुकेगा नहीं। आपकी स्ट्रेंथ में, आपके एनर्जी लेवल में कम नहीं आएगा। बीच बीच में आपको उस दर्द का एहसास जरूर होगा, लेकिन सारा दिन आपका व्यस्तता में निकलेगा, या ये बोल सकते हैं बहुत ज़्यादा कामकाज के कारण आप थक ज़्यादा जाएंगे। जो लोग आज यात्रा पर हैं उनको उलझन के साथ में यात्रा करनी पड़ेगी, जाएं या नहीं जाएं, दो विचार होंगे, कश्मकश होगी, दुविधा होगी। उसके बावजूद भी यदि आप यात्रा पर चले जाते हैं तो आपका आधा अधूरा काम ही होगा जरूर, अर्थात 100% असंतुष्टि तो नहीं मिल पाएगी। मैनेजमेंट से या गवर्नमेंट की योजनाओं से आप कहीं न कहीं भय में या दबाव में काम करेंगे। जो लोग बिजनेसमैन हैं उनको भी आज के दिन जहां तक संभव हो आपको बहुत बड़ी डील से बचना चाहिए। और जो भी छोटे-मोटे काम रोजाना के काम होते हैं, डेली रूटीन के काम होते हैं, उसमें भी आपको एक्स्ट्रा अलर्ट होकर के लापरवाही बहुत छोड़ करके, कम से कम लापरवाही, अतः लापरवाही नहीं हो तो बहुत अच्छा है, लेकिन जहाँ तक डेली रूटीन में लोग आराम से ही काम करते हैं, आपको ज़्यादा सावधान रहने से नुकसान से बचने की स्थिति आ सकती है। रुकावटें आपको परेशान करेगी, स्पेशली संतान के कारण रुकावट ज़्यादा आएंगी या आपकी चिंता का कारण संतान हो सकती है। उसके सोच विचार करके उसके ऊपर डिसीजन लेना है और यदि कोई महत्वपूर्ण डिसीजन लेना है तो फिर आपको तीन तारीख की सुबह नौ बजकर के पचास मिनट के बाद में लेना चाहिए, जब आपके लिए चंद्रमा तुला राशि में आ जाएंगे और वहाँ से कंटिन्यू चार दिन आपके लिए बहुत अच्छी स्थिति होगी। आज का लकी कलर है पिंक कलर और आज का लकी नंबर है नंबर सिक्स। आइए अब बात करें कुंभ राशि की। आपकी राशि से एट्थ हाउस में मारक भाव में चंद्रमा विराजमान है। ये चंद्रमा शुभ नहीं माना जाता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार साधक तारा का साथ ये आपका बचाव करेगा और अष्टक वर्ग में 28 डॉट ये भी बचाव करेंगे। 67% आपका बचाव होगा, 33% फिर भी आपको नेगेटिविटी को फेस करना पड़ेगा।
और ये फेस क्या करना पड़ेगा? क्या व्यर्थ में ही इरिटेट होकर के, झुंझला करके, गुस्से में आकर के काम बिगाड़ सकते हैं, बहुत ही गलत शब्दों का प्रयोग कर सकते हैं और सिर्फ शब्द ही हैं जो आपका सम्मान भी करवाते हैं और लड़ाई झगड़ा भी कराते हैं। तो आज का दिन तो लड़ाई झगड़े का है, विवाद का है, आप उससे बच सकते हैं, ये आपके हाथ में ज़्यादा है। आठवां चंद्रमा आकस्मिक आपत्तियां या विपदाओं का सामना करा सकता है। आपके ऊपर झूठे इल्जाम लग सकते हैं। बहुत से लोगों को कानूनी मामलों में आज दुख पहुंचेगा या वो जो सोच करके गए थे वो नहीं हो पाएगा, उल्टा ही आपको परेशानियां हो सकती है, आपका खर्च बहुत ज़्यादा हो सकता है और या फिर आपके साथ में एक प्रकार से नेगेटिव ज़्यादा हो सकता है। उस चीज़ से बचने की कोशिश कीजिएगा। जितना ज़्यादा शांत रहेंगे, जितना ज़्यादा आप संयम रखेंगे, धैर्य रखेंगे, उतना ज़्यादा आपके साथ में अच्छा होगा। और मैं कौन हूँ आप जानते नहीं मुझे, ये शब्दों का इस्तेमाल मत कीजिएगा। घर में जीवन साथी के साथ में या ससुराल वालों के साथ में विवाद हो सकता है, परेशानी आ सकती है। हेल्थ के मामलों में भी आपको जहाँ तक संभव हो कोई इरेगुलर एक्टिविटीज़ होती है उससे बचना चाहिए। अपनी शक्ति का प्रदर्शन वहाँ नहीं करना है जहाँ आपको मेडिकल हेल्प नहीं मिल पाए। आज का लकी कलर है ब्लू कलर और आज का लकी नंबर है नंबर फाइव। आइए अब बात करें मीन राशि की। आपकी राशि से सेवंथ हाउस में दाम्पत्य सुख भाव में चंद्रमा विराजमान है। ये चंद्रमा सुखद माना जाता है, लेकिन नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार प्रत्यारी तारा का साथ अष्टक में 21 डॉट, ये कॉम्बिनेशन 67% पॉजिटिव 33% वीकनेस देगा। अच्छा चंद्रमा होने के बावजूद भी, शुभ चंद्रमा होने के बावजूद भी जो डेली के चंद्रमा होते हैं, डेली का नक्षत्र होता है, उससे जो नक्षत्र तारा बनते हैं उसका रोजाना ही आपको सामना करना पड़ सकता है। अच्छे चंद्रमा के साथ में अच्छा नक्षत्र तारा आ जाए तो वो दिन बहुत अच्छा हो जाता है और नहीं तो परसेंटेज में कमी आ जाती है। इसीलिए मैं आपको रोजाना ये परसेंटेज बताता हूँ ताकि आपको एहसास हो कि आपको जो प्रयास करना है उसमें आपको रिजल्ट क्या मिलने वाला है। इसलिए प्रयास ज़्यादा करें, एफर्ट ज़्यादा करेंगे, रिजल्ट भी आपका इंप्रूव हो सकता है। हो सकता है ऐसा होगा, ये जरूरी नहीं। राशि से सेवंथ हाउस का चंद्रमा सरकारी लेन देन में, व्यापारिक लेन देन में, एजेंसी बिजनेस में, सौदेबाजी में आपको लाभ दे सकता है या आपको बहुत अच्छी संतुष्टि दे सकता है। आपका कामकाज काफ़ी बढ़ सकता है, जानकारी में वृद्धि हो सकती है, कोई टिप मिल सकती है या आपको किसी की सलाह पर काम करने से बहुत ज़्यादा गेन हो सकता है। रिसोर्सेज डेवलप होंगे या रिसोर्सेज से फाइनेंशियल गेन होगा, इन्वेस्टमेंट से गेन होगा और साथ ही साथ अपने खुद के पर्सनल रिलेशन में बहुत इंप्रूवमेंट आएगा। वाहन सुख, सम्मान और प्रतिष्ठा में वृद्धि, जो लोग ट्रांसफर चाहते हैं उनको सही लोग मिल जाएंगे या सही उनको संपर्क सूत्र मिल जाएंगे जिनसे उनका कामकाज आगे बढ़ सकता है। सातवां चंद्रमा दाम्पत्य सुख का ही होता है और सेवंथ हाउस में चंद्रमा होने से सुखी दाम्पत्य जीवन, संतुष्ट जीवन, अच्छा खाना पीना और साथ ही साथ सुखद यात्राओं से आज आपका दिन बन जाएगा, या ये बोल सकते हैं आज का दिन बहुत ही बेहतरीन साबित होगा।
आज का लकी कलर है रेड कलर और आज का लकी नंबर है नंबर फाइव। ये तो हुई बात आज के राशिफल की। आइए अब बात करें आज के विशेष उपाय की। वो उपाय है सिंदूर के उपाय। सिंदूर के वैसे तो अनेक प्रयोग हैं। हमारे ऋषि मुनियों ने मनुष्य की भलाई के लिए शास्त्रों में इसका वर्णन किया है। इसका विधि पूर्वक और श्रद्धापूर्वक प्रयोग करने से बहुत सी मनोकामनाएं पूर्ण हो सकती है। मांग बढ़ने से महिला के ससुराल पक्ष को लाभ ही नहीं मिलता, बल्कि उसके मायके परिवार से भी लाभ होता है। उसके भाई बहनों से अच्छे संबंध होने लगते हैं तथा सद्भाव बढ़ता है और किसी भी प्रकार के भेदभाव समाप्त हो जाते हैं, चाहे वह ससुराल से हो या मायके पक्ष से हो। बहुत छोटा सा उपाय, रोजाना मांग बढ़नी है, जो कि आपका अधिकार भी है। जो महिला कामकाजी है और यदि वो सिंदूर से प्रतिदिन अपनी मांग भरती है तो उसकी उन्नति होने लगती है और तथा घर में समृद्धि बनी रहने लगती है। उपाय नंबर तीन, यदि आपके ऊपर किसी ने कुछ अभिचार कर दिया है, गलत प्रयोग कर दिया है या गलत उपाय कर दिया है अथवा आप ऊपरी बाधाओं से पीड़ित है तो अपने क्षेत्र के प्रसिद्ध हनुमान मंदिर में सिंदूर का चोला चढ़ाना चाहिए। ऐसा आपको पांच बार करना है, सारी बाधाएं समाप्त होती नजर आएंगी। उपाय नंबर चार, अपने घर के मुख्य द्वार के ऊपर, मेन गेट के ऊपर सिंदूर चढ़ी हुई श्री गणेश जी की प्रतिमा स्थापित करने से घर में सुख, समृद्धि और शांति बनी रहती है। उपाय नंबर पाँच, जिन व्यक्तियों को मंगली दोष है अथवा मंगली दोष के कारण विवाह में विलंब या दाम्पत्य सुख में उनको कमी या बाधा का अनुभव हो रहा है तो उन्हें शुक्ल पक्ष के मंगलवार को श्री हनुमान जी पर सिंदूर चढ़ाना चाहिए। इसे सिंदूर का चोला चढ़ाना बोलते हैं। यह प्रयोग आपको नौ बार करना है तो निश्चित रूप से आपके जीवन में दाम्पत्य सुख में या विवाह के संबंधित बाधा में राहत प्राप्त होगी। बहुत सामान्य से उपाय है। और जो सिंदूर है वो सिंदूर कौन सा है? जो भारी वाला सिंदूर होता है, ऑरेंज कलर का सिंदूर होता है जो हनुमान जी को चढ़ता है, वो सिंदूर का प्रयोग करना है। मांग में बढ़ने वाला सिंदूर थोड़ा अलग होता है, लेकिन उसे भी सिंदूर ही कहा जाता है। ये थोड़ा सा आप ध्यान रखिएगा। आज इस एपिसोड में बस इतना ही। ये था aaj ka rashifal और आज का विशेष उपाय। लेकिन यदि आप अपनी जन्म कुंडली दिखलाना चाहते हैं, उसका विश्लेषण करना चाहते हैं, अपनी समस्याओं का समाधान अपनी जन्म कुंडली के द्वारा आप करवाना चाहते हैं या देखना चाहते हैं, समझना चाहते हैं, भविष्य में झांकना चाहते हैं, बहुत सी आपकी आकांक्षाएं, बहुत सी आपकी कामनाएं वो सफल कैसे होंगी या वो, वो जो कामना है वो पूरी कैसे होगी, उसका रास्ता क्या होगा या कौन से समय में आपकी लाइफ का गोल्डन टाइम पीरियड आएगा, ये सब कुछ आपको पता चल सकता है सिर्फ और सिर्फ आपकी अपनी जन्म कुंडली से।
ऐसे में यदि आप चाहते हैं आपकी जन्म कुंडली का विश्लेषण, तो इस समय काल में आप अपने घर बैठे टेलीफोनिक कंसल्टेंसी के माध्यम से अपनी कुंडली का विश्लेषण करवा सकते हैं और इसके लिए स्क्रीन पर जो नंबर है उस पर आपने संपर्क करना है। आने वाले समय में 6, 7 और 8 फरवरी को मैं दिल्ली में रहूंगा, दिल्ली ऑफिस में रहूंगा। जो भी मिलना चाहते हैं वो अपॉइंटमेंट जरूर बुक कराएं, समय पर बुक कराएं। हमेशा की तरह कामना करता हूं कि स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें, सुरक्षित रहें, अपना और अपने परिवार का बहुत बहुत ख्याल रखें। आप सभी को मेरा नमस्कार, बहुत बहुत शुभकामनाएं। ईश्वर आपकी रक्षा करे। धन्यवाद।